सो दोस्तों, जैसे कि आप सभी ने वीडियो के थंबनेल एंड दोस्तों टाइटल में भी आप लोगों ने देख ही लिया होगा, आज हम दोस्तों बात करने वाले हैं कि आप फ़ोन पे से जो है पर्सनल लोन कैसे ले सकते हैं। मेरे पास काफ़ी लोगों का कमेंट आ रहा था, काफ़ी लोगों का रिक्वेस्ट आ रहा था कि सर जो है हम लोन लेना चाहते हैं तो किस तरीके से लोन ले सकते हैं। आज का ये वीडियो आप सभी के लिए दोस्तों काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में मैं आज आपको सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको प्रूफ दे देना चाहता हूँ दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर जो है मैंने लोन अप्लाई किया था दोस्तों और लोन अमाउंट जो है हमारे बैंक अकाउंट के अंदर दोस्तों क्रेडिट हो चुका है। पहले मैं आपको पहले वो आपको अमाउंट दिखाता हूँ मुझे कितना का यहाँ पर मुझे लोन मिला। तो दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे होंगे दोस्तों लोन अमाउंट जो है सोलह हज़ार, जैसे कि यहाँ पर आप हमारे स्क्रीन पर दोस्तों देख पा रहे होंगे, यहाँ पर मुझे जो लोन मिला हुआ है यहाँ पर देख पा रहे होंगे दोस्तों सोलह हज़ार दो सौ तिरसठ रुपये का, ठीक है। और ये लोन अमाउंट दोस्तों हमारे बैंक अकाउंट के अंदर दोस्तों क्रेडिट किया जा चुका है। तो आज का ये वीडियो जो है दोस्तों आप सभी के लिए वरदान से दोस्तों कम नहीं होने वाला, क्योंकि अगर आपको पैसों की ज़रूरत है, पैसों की इमरजेंसी, अगर आपको लोन कहीं पर भी नहीं मिल रहा है तो इस वीडियो को जो है बिना स्किप किए एंड तक देख लेना। चलिए मैं आपको वीडियो में जो है बिल्कुल भी टाइम बर्बाद नहीं करूँगा, डायरेक्ट मैं आपके मुद्दों की बात करता हूँ एंड यहाँ पर जो है लोन अप्लाई करने का स्टेप बाय स्टेप सारा प्रोसेस हम लाइव इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको जो है फ़ोनपे एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना पड़ेगा आपके अपने मोबाइल पे, जिसका कि लिंक जो है मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोस्तों डाला हुआ है। इस एप्लीकेशन को जो दोस्तों यहाँ पर क्या करना है, डायरेक्ट सबसे पहले आपको इंस्टॉल करना होगा। इंस्टॉल करने के बाद आपको ओपन में क्लिक करना। जैसे दोस्तों इस मोबाइल नंबर पर दोस्तों आप जो है फ़ोनपे एप्लीकेशन को डाउनलोड करके एंड यहाँ पर जो है आप इंस्टॉल में जैसे क्लिक करके इंस्टॉल करते हैं, मोबाइल नंबर डाल के लॉगिन करते हैं, आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अगर आपके पास दोस्तों पहले से फ़ोनपे एप्लीकेशन है तो उसको आपको डिलीट कर देना है, नहीं तो दोस्तों लोन नहीं मिलेगा। फिर मुझे मत कहना कि सर मुझे लोन नहीं मिल रहा है, क्योंकि दोस्तों इसका जो है लेटेस्ट वर्जन आपको डाउनलोड करना है, जिसका लिंक मैंने आपको कमेंट बॉक्स में भी पिन कर दिया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दोस्तों डाल दिया, वहाँ से डायरेक्ट आपको क्लिक करके डाउनलोड करना है। एंड दोस्तों डाउनलोड करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का फ़ोनपे का इंटरफेस आएगा। एंड यहाँ पर काफ़ी लोग क्या करते हैं, आपको यहाँ पर दोस्तों ऑप्शन दिखाते हैं कि यहाँ पर आप लोन रिपेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके लोन ले सकते हैं, लेकिन यहाँ से दोस्तों लोन नहीं मिलेगा। आपको थोड़ा सा नीचे आना है एंड यहाँ पर दोस्तों एक ऑप्शन आपको मिलेगा, देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर आपको ऐड का एक ऑप्शन शो करेगा, जैसे कि यहाँ पर दोस्तों देख पा रहे होंगे। एंड यहाँ पर दोस्तों आपको काफ़ी तरीके का ऐड चल रहा है। यहाँ पर दोस्तों एक ऐड आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, money view instant personal loan. And यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं गेट अप पाँच लाख रुपए तक का। तो आपको दोस्तों इस आ, इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, लोन यहाँ से आपको मिलने वाला है। एंड दोस्तों आपको क्या करना है, मनी व्यू एप्लीकेशन को डाउनलोड कर, या तो दोस्तों इस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर लेना है, जिसका लिंक मैंने दोस्तों फोन पे एंड यहाँ पर जो मनी व्यू एप्लीकेशन का लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। एंड दोस्तों यहाँ पर जो मुझे अपडेट मांग रहा था, यहाँ पर मैं अपडेट अभी नहीं करने वाला हूँ, क्योंकि दोस्तों मैंने यहाँ पर लोन अप्लाई कर लिया है। अब यहाँ पर ये जो लोन अप्लाई कर रहा हूँ मैं अपने दोस्त के नाम से यहाँ पर दोस्तों लोन ले रहा हूँ, तो यहाँ पर जस्ट ओपन में क्लिक करेंगे, आपको भी ओपन में क्लिक करना होगा। डाउनलोड करने के बाद स्टेप बाय स्टेप देखना। दोस्तों जैसे डाउनलोड कर लेते हैं, आपके सामने दोस्तों इस तरीके का परमिशन मांगेगा आपसे। एंड यहाँ पर दोस्तों आपको परमिशन दे देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो I agree में क्लिक करना। जैसे दोस्तों यहाँ पर जो है आप अपना गेट स्टार्ट में क्लिक करते हैं, आपको ईमेल आईडी डालना डालने के लिए बोला जाएगा, ईमेल आईडी डाल देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना नाम डाल देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, उसके बाद दोस्तों सैलरीड हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड है, ये आपको यहाँ पर चूज़ करना है, मंथली इनकम वगैरह चूज़ करना है। ये सारी चीज़ दोस्तों डालने के बाद आपको जो है डायरेक्ट यहाँ पर क्या करना होगा दोस्तों, आपको जस्ट यहाँ पर जो है गेट ऑफर में क्लिक करना है। यहाँ से दोस्तों आपको ऑफर बता बता देगा कि आपको कितना का लोन मिलेगा। तो चलिए मैं डाल देता हूँ फटाफट से सारा डिटेल।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपको ऑफर दिख जाएगा कितना का आपको लोन ये कंपनी देने वाला है। तो यहाँ पर दोस्तों मुझे देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो है मेरे दोस्त को यहाँ पर जो लोन मिल रहा है पाँच हज़ार का मिल रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर लोन लेने के लिए जस्ट आपको क्या करना है, जितना भी आपको दिखाएगा आपको अप्लाई now में क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपको ईएमआई वगैरह दिखा देगा कितना महीना के लिए आपको यहाँ पर लोन दिया जा रहा है, आपका ईएमआई कितना आने वाला है, ये सारा चीज़ दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को इधर मेंशन कर दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों सारा चीज़ आपको देखने के बाद जस्ट आपको यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, आपको इस कंटिन्यू वाले बटन में क्लिक करना है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर जो है आप कम बेसी यहाँ से कर सकते हैं लोन अमाउंट को। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर डायरेक्ट कंटिन्यू कर सकते हैं। यहाँ से चलिए मैं फटाफट से यहाँ पर मैं क्या करता हूँ दोस्तों, कम बेसी आप यहाँ पर कर सकते हैं। आप दो महीने का भी यहाँ पर ई रख सकते हैं दोस्तों एंड यहाँ पर जो लोन अमाउंट है आप कम बेसी कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर जो मंथली इंटरेस्ट एंड यहाँ पर ई वगैरह जितना आएगा वो आपको दिखा देगा। सारा चीज़ दोस्तों आपको देखने के बाद आपको क्या करना है, जस्ट नीचे कंटिन्यू बटन में क्लिक करना है। अब जैसे दोस्तों कंटिन्यू में क्लिक करते हैं, कंटिन्यू में दोस्तों क्लिक करने के बाद आपके सामने दोस्तों इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा, जिसमें दोस्तों आपको यहाँ पर जो है चार स्टेप आपको यहाँ पर कंप्लीट करना है। लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट के अंदर क्रेडिट कर दिया जाएगा। तो ये सारा चीज़ दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा। ऑफर वगैरह आपको यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, लेट गेस्ट स्टार्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर जो है आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन एंड यहाँ पर केवाईसी वेरिफिकेशन किया जाएगा। सेटअप ऑटो ईएमआई वाला ऑप्शन यहाँ पर इनेबल किया जाएगा। तो सारा चीज़ आपको यहाँ पर देखने के बाद आपको क्या करना है, गेट स्टार्टेड में आपको क्लिक करना है, लेट गेट स्टार्टेड में। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जैसे हम गेट स्टार्टेड में क्लिक कर देते हैं, क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाता है दोस्तों, जिसमें यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं ऑल टाइम मेरी अबाउट your. यहाँ पर दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है आपका एजुकेशन आपसे पूछा जा रहा है। उसके बाद आपको यहाँ पर जो है आपका फादर नेम पूछा जा रहा है, मदर नेम पूछा जा रहा है, आप किस घर में रहते हैं, आपका घर अपना है या आप जो है रेंट में रहते हैं, ये सारा चीज़ दोस्तों आपको यहाँ पर डालने के लिए बोला जा रहा है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो है करेंट एड्रेस एंड यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं आपका यहाँ पर जो है दोस्तों लोन पर्पस एंड यहाँ पर जो लैंग्वेज वगैरह आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है। उसके बाद आपको यहाँ पर कंटिन्यू बटन में क्लिक करना है। सारा चीज़ दोस्तों आप अच्छे तरीके से डाल देना, उसके बाद कंटिन्यू कर देना है। अब जैसे दोस्तों मैंने यहाँ पर सारा चीज़ डाल दिया, कंटिन्यू में मैं क्लिक कर दिया। उसके बाद दोस्तों देख पा रहे होंगे यहाँ पर अबाउट your business, आपका बिजनेस क्या है। अब जैसे कि यहाँ पर दोस्तों पूछा जा रहा है आपका बिजनेस वगैरह, तो आपका दोस्तों कोई बिजनेस नहीं है, फिर भी आपको यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, कोई भी आपको अपना शॉप का या किसी भी रिलेटिव में शॉप वगैरह का किसी का नाम होगा, वो सारा चीज़ दोस्तों आपको यहाँ पर एड्रेस, जैसे कि दोस्तों यहाँ पर जो है बिजनेस का नाम, आप किस तरीके का बिजनेस है सिर्फ यहाँ पर डालना है। ऐसा नहीं है कि आपका यहाँ पर बिजनेस नहीं है तो आपको लोन नहीं मिलेगा। कुछ भी यहाँ पर दोस्तों आप यहाँ पर जो है बिजनेस नेम, उसके बाद उसका एड्रेस, पिन कोड एंड दोस्तों एनुअल टर्नओवर, ये सारा चीज़ दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है। उसके बाद आपको कंटिन्यू करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपको केवाईसी किया जाएगा। केवाईसी करने के लिए दोस्तों देख सकते हैं verification KYC, Aadhaar, DigiLocker and Aadhaar e KYC. तो यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना है, दो ऑप्शंस मिलेगा। डिजी लॉकर से भी आप केवाईसी कर सकते हैं। तो चलिए मैं आधार वाले मोड को सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद दोस्तों आधार कार्ड के ऊपर में नंबर डालेंगे, नीचे दोस्तों ये कैप्चर जैसा लिखा गया वैसा कैप्चर आपको यहाँ पर इस बॉक्स में डाल देना है, जो कैप्चर यहाँ पर लिखा गया। उसके बाद आपको सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो चलिए फटाफट से यहाँ पर मैं सारा चीज़ डाल करके दोस्तों केवाईसी कर लेता हूँ। आपको भी केवाईसी कर लेना होगा।
तो तभी जाकर के यहाँ पर जो हमें लोन मिलने वाला है। तो चलिए मैं केवाईसी कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ पर जो है आधार कार्ड से दोस्तों केवाईसी कर लिया। उसके बाद यहाँ पर मुझे जो है अपना एक सेल्फी अपलोड करना होगा। तो जिसके लिए दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर सेल्फी लिख करके आ रहा है कैमरे, इस कैमरे वाले ऑप्शंस पे दोस्तों टेक में सेल्फी, इस वाले ऑप्शंस पे क्लिक करके दोस्तों यहाँ पर जो है हमें एक अपना सेल्फी अपलोड करना होगा केवाईसी के लिए। तो यहाँ पर दोस्तों जो है मैंने यहाँ पर फोटो खींच के अपलोड कर दिया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जैसे आपका फोटो यहाँ पर खींच के अपलोड करोगे, यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग लेगा दोस्तों, ये फोटो जो है अपलोड होता है यहाँ पर, ठीक है। तो थोड़ा सा नेटवर्क का यहाँ पर इशू हो सकता है आपको, यहाँ पर स्लो हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, सबमिट डॉक्यूमेंट वाले ऑप्शंस पे आपको क्लिक करना होगा। तो चलिए मैंने यहाँ पर फटाफट से डाल देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो जैसे आप सबमिट डॉक्यूमेंट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करते हैं, अब यहाँ पर दोस्तों आपको अपना बैंक का डिटेल यहाँ पर पूछा जा रहा है। जैसे कि दोस्तों ये अमाउंट जो है लोन अमाउंट जो आप लोन लेने वाले हैं, ये लोन अमाउंट इसी बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर किया जाएगा। तो ऊपर में दोस्तों आपको अपना बैंक का नाम डालना है, account number, confirm account number, IFSC code. उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो आपको वेरीफाई में क्लिक करना है। और यहाँ पर दोस्तों मैं गारंटी दे रहा हूँ हज़ार परसेंट का दोस्तों यहाँ पर जो है पाँच मिनट के अंदर आपके बैंक अकाउंट में पैसा आ जाता है। मैंने दोस्तों यहाँ पर जो बैंक डिटेल डाल दिया। डालने के बाद यहाँ पर ये एप्लीकेशन रेटिंग मांग रहा है, तो यहाँ पर दोस्तों आप इसको जो है फाइव स्टार रेटिंग दे देना, क्योंकि दोस्तों जबरदस्त एप्लीकेशन है, लोन आपको तुरंत देती है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। एंड यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं लोन एप्लीकेशन, एंड यहाँ पर दोस्तों आपको कितना का लोन मिल रहा है, लोन अमाउंट आपका क्या है, एंड यहाँ पर दोस्तों आपको ईएमआई वगैरह क्या है, सारा चीज़ दोस्तों आपको यहाँ पर जो है टोटल लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट के अंदर कितना दोस्तों डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा वो आपको सारा चीज़ देखने को मिलेगा। जैसे कि दोस्तों सैंतालीस सौ चौरानवे, यानी कि दोस्तों करीब करीब जो है एक सौ, एक यहाँ पर बोले दोस्तों यहाँ पर तो करीब एक सौ नब्बे पंचानवे रुपये का यहाँ पर कट किया जा रहा है। तो ये सारा चीज़ दोस्तों आपको देखने को मिलेगा। तो सारा चीज़ दोस्तों आपको करने के बाद आपको यहाँ पर जो है कंफर्म वाले बटन में क्लिक करना है। अगर आपको लोन लेने में किसी प्रकार का कोई दोस्तों कोई दिक्कत लगेगा, नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे होंगे इनेबल टू, यहाँ पर दोस्तों ऑटो इनेबल का ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पर दोस्तों आपको जो है अपना एटीएम कार्ड से दोस्तों यहाँ पर जो इनेबल करना होगा, जो ईएमआई आपके बैंक अकाउंट से दोस्तों कट किया जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, आप अपना नेट बैंकिंग को भी चूज़ कर सकते हैं, एटीएम कार्ड को भी चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों जैसे आप यहाँ पर चूज़ करेंगे, कार्ड का दोस्तों यहाँ पर नंबर डालेंगे एंड यहाँ पर दोस्तों सबमिट में क्लिक करेंगे। आपके कार्ड में दोस्तों एक ओटीपी आएगा, ओटीपी आने के बाद आपको वेरीफाई में क्लिक कर देना दोस्तों। जैसे कि यहाँ पर दोस्तों देख पा रहे होंगे कार्ड का नंबर डालेंगे, मंथ डालेंगे, सीवीवी डालेंगे, कंटिन्यू करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपके जो है आपके कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी दोस्तों डाल के वेरीफाई करेंगे ताकि दोस्तों आपको ये कंफर्म करेगा एप्लीकेशन कि आपको हम लोन दे रहे हैं तो आपका जो डेबिट कार्ड है वो आपका वेरीफाई कर दिया गया है, ताकि आपका ईएमआई यानी कि दोस्तों आपका जो किस्त है आपके बैंक अकाउंट से कट होता रहे। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है मेरा कंप्लीट हो चुका दोस्तों। उसके बाद आपका एप्लीकेशन जो इन प्रोग्रेस में चला जाएगा। आपको दोस्तों यहाँ पर जो एप्लीकेशन को कट कर देना है और दोबारा से आपको फिर से खोलना है आपको यहाँ पर जो है तुरंत। उसके बाद दोस्तों खोलने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, जस्ट आपका लोन अमाउंट जो है आपके बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर दोस्तों कर दिया जाएगा। लेकिन उससे पहले जो है आपको यहाँ पर जो है आपको अपना कंफर्म एड्रेस जैसे कि पिन कोड, उसके बाद दोस्तों फुल एड्रेस यहाँ पर सारा चीज़ डालने के बाद डालने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, आपको select your father name and यहाँ पर दोस्तों मदर नेम, यहाँ पर दो दो, दो कॉन्टैक्ट नंबर डालना है। डालने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर कंटिन्यू में क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको जो है लोन अमाउंट जो है आपके बैंक अकाउंट के अंदर दोस्तों यहाँ से जो है ट्रांसफर किया जा रहा है। तो इस तरीके से दोस्तों आपको यहाँ पर जो लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर किया जाएगा। लेकिन उससे पहले आपको एक सबमिट यहाँ पर जो एग्रीमेंट आपको सबमिट करना होगा। तो आपके सामने दोस्तों एग्रीमेंट यहाँ पर सबमिट करने के लिए आपको जैसे सबमिट में क्लिक करते हैं एप्लीकेशन स्टेटस इस तरीके का दोस्तों लिख करके आएगा और उसके बाद आपका पैसा जो है आपके बैंक अकाउंट के अंदर दोस्तों इस तरीके का लिख करके आएगा और पैसा आपके बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप PhonePe से लोन ले सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको सारा प्रोसेस लाइव इस वीडियो में दिखाया। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप सभी को वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो दोस्तों, तब ले जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए अगर कोई दिक्कत आए तो।